हेलो फ्रेंड्स, क्या आपको प्रेगनेंसी है और जैसे ही आपको प्रेगनेंसी का पता चला उसके बाद से आपको कुछ चिड़चिड़ापन या कुछ हेडेक या कुछ और तरह की मानसिक समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है? तो कई लोग इसको डायग्नोसिस में बोलते हैं कि ये प्रेगनेंसी ब्रेन है, यानी कि आपके जो मानसिक स्वास्थ्य है वो अभी प्रेगनेंसी से रिलेटेड है, प्रेगनेंसी ब्रेन इसको कहा जाता है। तो आज मैं Dr Sushila Saini आपको बताने जा रही हूँ कि आखिर ये प्रेगनेंसी ब्रेन होता क्या है, क्योंकि लोग तो कह देते हैं कि आपको प्रेगनेंसी ब्रेन है, लेकिन अब क्वेश्चन ये, सवाल ये पैदा होता है कि आखिर प्रेगनेंसी ब्रेन होता क्या है। इस पूरे वीडियो में हम आज डिस्कस करने वाले हैं कि प्रेगनेंसी ब्रेन क्या होता है, इसके क्या कारण है, क्या लक्षण है और उसका क्या इलाज है। तो सबसे पहले हम जानेंगे कि प्रेगनेंसी ब्रेन क्या होता है। जैसे ही आपको प्रेगनेंसी का पता चलता है, प्रेगनेंसी की शुरुआत होती है, तो शुरू के जो पहले तीन महीने में थोड़ा सा मानसिक अनियमितताओं का सामना करना पड़ सकता है। किसी किसी का बहुत जी मिचलाता, उल्टियों का सामना करना पड़ता है, तो थोड़ा चिड़चिड़ापन हो सकता है, बहुत ज़्यादा इधर उधर से स्मेल आने लगती है। जो नॉर्मल चीज़ें हम अच्छे से खा रहे होते थे वो भी अब हमसे नहीं खा रही होती हैं, हमें तेल में स्मेल आ रही होती है, सब्जियां हमसे नहीं खाई जाती हैं। तो इस तरीके का जो एबनॉर्मल एनवायरनमेंट डेवलप होता है तो उससे अपने को भूख भी ज़्यादा लगती है, लेकिन हम कुछ खा भी नहीं पा रहे हो तो वीकनेस भी आ जाती है। और इन सब कारणों से हमें कई बार चिड़चिड़ापन हो जाता है और हम कई बार प्रॉपर तरीके से नींद भी नहीं ले पाते हैं। तो ये सब चीज़ें जो शुरुआती अवस्था में देखी जाती है उसको प्रेगनेंसी ब्रेन से रिलेटेड किया जाता है। अब ये ज़्यादातर सेकेंड ट्राइमेस्टर में थोड़ा सेटल होने लगता है और जैसे जैसे थर्ड ट्राइमेस्टर यानी कि हम प्रेगनेंसी के आखिरी महीने में सातवें आठवें नौवें महीने की तरफ जाते हैं, ये समस्या बढ़ने लगती है। तो यानी कि अगर हम बात करें कि प्रेगनेंसी ब्रेन हमें कब देखने को मिलता है, तो शुरू के तीन महीने में, आखिरी तीन महीनों में ज़्यादा देखने को मिलता है। जैसे ही सातवां या आठवां महीना शुरू होता है तो हमें डिलीवरी की चिंता थोड़ी सताने लगती है, टम्मी बहुत ज़्यादा बाहर आ चुकी होती है तो चलने फिरने में परेशानी होती है, कई तरह की फिज़िकल समस्या हमें सामना करना पड़ता है कि हम उठ से उठ नहीं पाते हैं, बैठ नहीं पाते हैं, सोने में भी तकलीफ़ होने लगती है और कई बार रात को नींद भी नहीं आती। और जैसे ही रात को नींद नहीं आती है तो सुबह हमें चिड़चिड़ापन महसूस होता है और तनाव महसूस होता है और हम कई बार चीज़ें भूलने लग जाते हैं, जैसे कि एमनेजिया कहते हैं। तो इसीलिए प्रेगनेंसी ब्रेन का दूसरा नाम मॉमनेजिया कहा जाता है, यानी कि मॉम प्लस एमनेजिया, यानी कि मम्मी को जो अमनेजिया या प्रेगनेंसी में होने वाली जो भूलने की बीमारी है उसे मॉमनेजिया कहा जाता है और उसी का दूसरा नाम प्रेगनेंसी ब्रेन है। तो अब आपको ये समझ में आ गया होगा कि प्रेगनेंसी ब्रेन आखिर होता क्या है। थोड़ा बहुत ये हर लेडी को देखने को मिलता है जो भी प्रेग्नेंट है, तो ऐसा कुछ नया नहीं है कि प्रेगनेंसी में कोई एबनॉर्मल चीज़ है। बट हमें क्या करना चाहिए कि जिससे कि ये कम हो जाए या नहीं हो, ये हम इसको कैसे फेस करें।
अब आपके दिमाग में दूसरा सवाल आ रहा होगा कि आखिर ये होता क्यों है। तो इसके लिए जब कारणों की बात करते हैं तो जनरली हार्मोन चेंजेस जो होते हैं प्रेगनेंसी के अंदर, उन्हीं को इसका जिम्मेदार ठहराया जाता है। प्रेगनेंसी में जनरली प्रोजेस्ट्रॉन का लेवल काफ़ी ऊपर चला जाता है, एस्ट्रोजन का लेवल डाउन होता है और प्रोजेस्ट्रॉन एक ऐसा हार्मोन है जिससे थोड़ा सा डिप्रेशन आता है और थोड़ा सा मेंटल और मूड स्विंग वाले चेंजेस आते हैं। दूसरा, इसके अलावा प्रोलैक्टिन का लेवल बढ़ जाता है और भी कई प्रकार के हार्मोन्स का चेंजेस आता है और ये जो हार्मोन्स का बदलाव होता है वही हमारे मानसिक स्थिति को चेंज करता है, जिसकी वजह से हमें नींद नहीं आना, तनाव और चिड़चिड़ापन की समस्या होने लगती है। तो ये जो प्रेगनेंसी में जो हार्मोन चेंजेस है हम उनको बदल नहीं सकते हैं डेफिनेटली, बट हाँ हमारा लाइफस्टाइल हम चेंज कर सकते हैं जिससे कि हमें ये जो जितने भी चेंजेस आ रहे हैं, जो तकलीफ़ आ रही है, उनको हम थोड़ा कम कर सकें, कंट्रोल कर सकें और उसी के हिसाब से अपनी लाइफस्टाइल को अडेप्ट कर लें। तो जो हम अपनी जीवन शैली में शामिल कर सकते हैं, सबसे इंपॉर्टेंट है कि अगर आप चीज़ें भूलती हैं तो आप उनको नोट डाउन करना शुरू कर दीजिए। मोबाइल में नोट पैड होता है, वहाँ नोट कर सकती हैं। इसके अलावा आप कोई चीज़ में अलार्म लगा सकते हैं अगर आप भूल जाती हैं तो। इसके अलावा आपका की पैड, की चेन है, फ़ोन है या कुछ नॉर्मल चीज़ें हैं जो आप इधर उधर रख के भूल जाती है, तो एक जगह आप फिक्स कर लीजिए, उन्हीं उसी जगह आप रखिए ताकि उनको ढूँढने में आपको परेशानी ना हो। इसके अलावा आप अपनी डाइट पे और लाइफस्टाइल पे ज़रूर ध्यान दीजिए। यदि अभी तक आपने अपने लाइफस्टाइल में एक्सरसाइज शामिल नहीं की है तो डेफिनेटली उसे शामिल ज़रूर कर लीजिए। सुबह का मॉर्निंग वॉक और इवनिंग वॉक ज़रूर शामिल कीजिए। कुछ आप योगा एक्सरसाइजेस भी शामिल कर सकती हैं जिससे कि आपकी बॉडी की स्टिफनेस दूर होती है, फ्लेक्सिबिलिटी डेवलप होती है और आपका मूड एलिवेशन भी होता है, यानी कि आप बहुत अच्छा महसूस करती हैं। साथ ही साथ आप मेडिटेशन भी ट्राई कर सकती हैं जिससे कि मेंटल पीस क्रिएट होती है और आप अच्छा महसूस करती हैं। आप अपनी डाइट में आ, मसाले वाली चीज़ें कम कर दीजिए जिससे कि आपको एसिडिटी, हार्ट बर्न की समस्या नहीं होगी और आप अच्छा फील करेंगी। और हेल्दी फ्रूट्स और सब्जियां बढ़ा दीजिए, यानी कि जितने भी प्रकार की आप सब्जियां लेती हैं तो उनमें मिनरल्स और विटामिन्स काफ़ी सारे होते हैं जो कि आप मूड एलिवेशन का काम करते हैं। साथ ही साथ यदि आप धूप में बैठती हैं एक से दो घंटा तो डेफिनेटली आपको विटामिन डी तो मिलेगा ही मिलेगा, लेकिन जो सनलाइट होती है वो मूड एलिवेशन का भी काम करती है। मेलेटोनिन सिक्रीट होता है जिसकी वजह से मूड अच्छा रहता है, चिड़चिड़ापन कम होता है, तनाव और अनिद्रा की स्थिति भी कम होती है। और यदि अगर आप कम पानी पीती हैं तो वो भी एक तनाव और अनिद्रा का कारण हो सकता है, इसलिए अपने आप को हाइड्रेटेड रखें, यानी कि हर घंटे एक से दो ग्लास पानी आप ज़रूर पी लीजिए ताकि दिन भर में आपका तीन लीटर के आसपास पानी कंप्लीट हो जाए, जिससे कि आपकी बॉडी में हाइड्रेशन प्रॉपर रहे और ब्लड की विस्कोसिटी यानी कि ब्लड गाढ़ा नहीं हो, खून गाढ़ा नहीं होगा, जिससे कि ऑक्सीजन का सर्कुलेशन प्रॉपर होगा, तो बच्चे को भी न्यूट्रिशन प्रॉपर मिलेंगे और आपका भी ग्रोथ और बच्चे का ग्रोथ भी प्रॉपर होगा। तो इस तरीके से आप यदि अपनी लाइफस्टाइल को थोड़ा सा मॉडिफाई करती हैं, नियमित एक्सरसाइज करती हैं, हेल्दी डाइट लेती हैं, सनलाइट लेती हैं, पानी खूब सारा लेती हैं, हरी सब्जियां और फ्रूट्स आप लेती हैं, तो डेफिनेटली आपकी ये समस्या काफ़ी हद तक कंट्रोल हो सकती है। और वैसे भी प्रेगनेंसी तो एक बहुत खुशी की बात होती है, सब लोग एक्सपेक्ट करते हैं और सब इसका इंतज़ार करते हैं। तो अगर आप अपना थोड़ा सा माइंडसेट इस प्रकार का रखेंगी कि हाँ थोड़ी बहुत दिक्कत मुझे हो सकती है, लेकिन मैं और मेरे बच्चे का स्वस्थ रहना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, तो अच्छा म्यूज़िक आप साथ साथ सुनती रहिए, अच्छी बुक्स आप पढ़ते रहिए ताकि आपको टेंशन नहीं हो, और अपने आप को किसी न किसी काम में बिज़ी रखिए ताकि ये सब चीज़ें आपको कम से कम फेस करनी पड़े। और योगा और एक्सरसाइज और मेडिटेशन आपको इस चीज़ में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहते हैं। फिर भी अगर आपको लगता है कि कुछ और आपको पूछना है तो आप हमसे कमेंट बॉक्स में लिख के पूछ सकती हैं। आपसे फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक नमस्कार।